नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले दोस्तों हिंदी के एक प्रैक्टिस सेट के बारे में, जिसमें आपको 30 प्रश्न मिलेंगे हर बार की तरह। और यह प्रैक्टिस सेट दोस्तों चौबीसवां है। हमने अभी तक 23 प्रैक्टिस सेट डाल चुके हैं। यदि आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सभी प्रैक्टिस सेट दोस्तों एक से बढ़कर एक है। सभी प्रैक्टिस सेट यहाँ पर CTET, UPTET और अन्य टेट एग्जाम जो कि 2019 में आने वाली है, उन सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पर चौबीस प्रैक्टिस सेट डाल चुका हूँ, आपको चौबीस ही प्रैक्टिस सेट देखना है और वहाँ पर आपका आकलन करना है। यदि आप आपके सभी प्रैक्टिस सेट में यदि 25 नंबर आ रहे हैं, 25 प्लस नंबर आ रहे हैं तो यू आर जीनियस. आप कोई सी भी यदि CTET दे रहे हो, UPTET EXAM दे रहे हो या कोई सी भी टेट एग्जाम दे रहे हो तो वहाँ पर आप अच्छे खासे नंबर ला सकते हैं यदि आपको 25 प्लस नंबर आ रहे हैं। तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसा लगा और आज की वीडियो में आपको कितने नंबर आए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मनोज शब्द का पर्यायवाची। यहाँ पर आपको मनोज शब्द का पर्यायवाची बताना है, कौन सा है? ब्रह्मा, विष्णु, महेश या फिर कामदेव। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा कामदेव। कामदेव मनोज शब्द का पर्यायवाची शब्द है। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। मनोज के दोस्तों और भी पर्यायवाची शब्द है। कामदेव, जैसा कि मैंने आपको भी बताया, काम, मार, कर्तव्य, अनंग, मनसीज, रतिनाथ, मीनकेतु, रतिपति, मदन और मनमथ, ये सभी किसके पर्यायवाची शब्द है? मनोज के पर्यायवाची शब्द है। जरूरी नहीं यहाँ कामदेव, कामदेव ही आए, और भी इसके जो पर्यायवाची शब्द है उनके बारे में भी आपसे पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इनके पर्यायवाची शब्दों के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर हमारा दूसरा प्रश्न है, मुरलीधर निम्नलिखित में से किसका पर्यायवाची शब्द है? यहाँ पर आपको बताना है जो मुरलीधर शब्द है ये किसका पर्यायवाची शब्द है। चार विकल्प पढ़ते ही आप इसका आंसर बता दोगे। सरल सा प्रश्न है, कृष्ण का है, कुबेर, कामदेव या फिर ब्रह्मा। तो यहाँ पर जो मुरलीधर शब्द है ये कृष्ण का पर्यायवाची शब्द है। और भी मुरलीधर या फिर कृष्ण के पर्यायवाची शब्द होते हैं कन्हैया, मोहन, कृष्ण, राधापति, घनश्याम, मुरारी, माधव, गिरिधर, केशव, गोपाल और गिरधारी, ये सभी मुरलीधर या फिर कृष्ण के पर्यायवाची शब्द है। तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर पहला वाला विकल्प सही रहेगा, मुरलीधर का पर्यायवाची शब्द कृष्ण होगा। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित विलोम शब्दों में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आपके सामने चार विकल्प दिख रहे हैं, चार विलोम शब्दों के युग्म हैं। इसमें से एक युग्म ऐसा है जो एक दूसरे से सुमेलित नहीं है, उस विकल्प को आपको पहचानना है। देखिए यहाँ पर पहला वाला विकल्प भिज्ञ, भिज्ञ का विलोम शब्द होता है अनभिज्ञ, तो यहाँ पर पहला वाला जो युग्म है वो बिल्कुल सही है। दूसरा है इस, इसका विलोम शब्द होता है अनिश, तो यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प भी सही रहेगा। हित का विलोम शब्द होता है अहित। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प भी हमारा सही रहेगा। यहाँ पर कौन सा युग्म सुमिलित नहीं है? तो यहाँ पर सुर का विलोम शब्द सुरा नहीं होता है। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर सुर का विलोम शब्द होता है असुर और सुरा का विलोम शब्द होता है सुधा। याद रखेगा, सुर का विलोम शब्द होता है असुर और सुरा शब्द का विलोम शब्द होता है सुधा। तो इस बात का भी ध्यान आपको रखना है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर चौथा प्रश्न है, समूल का विलोम शब्द है। यहाँ पर आपको समूल शब्द का विलोम शब्द बताना है, कौन सा होगा। चार विकल्पों में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर समूल का जो विलोम शब्द होता है वो निर्मूल होता है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर अगला प्रश्न है पांचवा, सुदूर का विलोम शब्द है। अब आपको बताना है सुदूर शब्द का विलोम क्या होगा, दुर्गम, सन्निकट, कठिन या फिर गीला। तो यहाँ पर जो सुदूर का विलोम शब्द होता है वो सन्निकट होता है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर छठवां प्रश्न है, जिनके चार चार पैर होते हैं उन्हें कहते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? चतुष्पद कहते हैं, चौपाई, चतुर्दशी या फिर चोरा। तो यहाँ पर जिनके चार चार पैर होते हैं उन्हें चतुष्पद कहते हैं। यहाँ पर पहला वाला विकल्प सही रहेगा। उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें चतुष्पद कहते हैं, जिनके चार चार पैर होते हैं। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर सातवां प्रश्न है, दूसरों के दोष देखने वाला कहलाता है। क्या कहलाता है? आलोचक, निंदक, छिद्रान्वेषी या फिर ईर्ष्यालु। तो यहाँ पर दूसरों के दोष देखने वाला छिद्रान्वेषी कहलाता है। क्या कहलाता है? छिद्रान्वेषी कहलाता है, दूसरों के दोष देखने वाला। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर आठवां प्रश्न है, पूर्व का तद्भव शब्द होगा। यहाँ पर आपको पूर्व का तद्भव शब्द बताना है, क्या होगा? पूरब, पहला, पिछला या फिर पूरा। तो यहाँ पर पूर्व का जो तद्भव शब्द होगा वो पूरब होगा। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर नवा प्रश्न है, अपहरण में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ? यहाँ पर अपहरण शब्द में बताना है कौन सा शब्द उपसर्ग है, अ, औ, अप या फिर अनु। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो अपहरण शब्द है इसमें अप उपसर्ग है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर दसवां प्रश्न है, उल्लंघन में उपसर्ग बताइए। अब आपको उल्लंघन शब्द में उपसर्ग बताना है, क्या रहेगा? अ, आ, अत या फिर अप। तो यहाँ पर उल्लंघन शब्द में जो उपसर्ग रहेगा दोस्तों वो उत रहेगा। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। ग्यारहवां प्रश्न है, छाती पर मूंग दलना का अर्थ क्या है? यहाँ पर आपको बताना है छाती पर मूंग दलने का अर्थ क्या होगा। समीप रहकर कष्ट देना, परेशान करना, झगड़ा करना या फिर मारना। तो यहाँ पर सही आंसर होगा छाती पर मूंग दलना का अर्थ होता है समीप रहकर कष्ट देना। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा।
बारहवां प्रश्न है, छक्के छुड़ाना मुहावरे का अर्थ है। यहाँ पर आपको बताना है छक्के छुड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। डरा देना, हिम्मत पस्त करना, हिला देना या फिर सताना। तो यहाँ पर छक्के छुड़ाना मुहावरे का अर्थ होता है हिम्मत पस्त करना। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है तेरहवा, इनमें से सही शब्द कौन सा है। यहाँ पर आपको बताना है, चार विकल्प दिए गए हैं। यहाँ पर शुद्ध शब्द को आपको पहचानना है, चार विकल्पों में से कौन सा सही होगा। तो यहाँ पर हमारा सही विकल्प है या फिर सही शब्द होगा या फिर शुद्ध शब्द होगा सेकंड वाला, संप्रक्त। संप्रक्त जो सेकंड वाला विकल्प है दोस्तों, ये सही शब्द है, शुद्ध शब्द है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। चौदहवां प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी के लिए सही विकल्प छांटिए। प्रश्न वही है, चार विकल्प बदल गए हैं। यहाँ पर आपको बताना है चार विकल्पों में से कौन सा शब्द शुद्ध रहेगा। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा सेकंड वाला, अशोभनीय। अशोभनीय शब्द शुद्ध है चार विकल्पों में से। तो यहाँ पर भी हमारा जो सही आंसर होगा वो कौन सा रहेगा, सेकंड वाला। चलिए, आँखिया हरि दर्शन की भूखी, कैसे रहे रूप रस राची ए बतिया सूनी रूखी। उपरोक्त पद में कौन सा रस है। यहाँ पर आपको बताना है उपरोक्त पद में कौन सा रस होगा। संयोग श्रृंगार है, वियोग श्रृंगार है, हास्य रस है या फिर करुण रस है। सबसे पहले मैं इसका भावार्थ या फिर इसका अर्थ बता देता हूँ क्या होगा। उसको देखते ही या फिर उसको सुनते ही दोस्तों आप इसका आंसर बता दोगे। इसका अर्थ होता है, जिन आंखों में हरिदर्शन की भूल लगी हुई है, जो रूप रस में रंगी जा चुकी है, उसकी तृप्ति योग की नीरस बातों से कैसे हो सकती है, ये इसका अर्थ होता है। और इसके अर्थ से या फिर इस पंक्ति से जो भाव झलक रहे हैं दोस्तों, वो वियोग के झलक रहे हैं। तो यहाँ पर कौन सा रस होगा, यहाँ पर वियोग श्रृंगार होगा। इस पंक्ति में या फिर उपरोक्त पद में कौन सा रस होगा, तो इसमें वियोग श्रृंगार होगा। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे हम। अगला प्रश्न है हमारा सोलवा, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृगनैनी। उपरोक्त पद में कौन सा रस है। यहाँ पर आपको बताना है उपरोक्त पद में कौन सा रस है। सबसे पहले मैं इसके चार विकल्प पढ़ देता हूँ, उसके बाद आपको इसका भावार्थ या अर्थ बताऊंगा। इसमें क्या करुण रस है, रौद्र रस है, संयोग श्रृंगार है या फिर वियोग श्रृंगार है। सबसे पहले तो दोस्तों मैं पंद्रहवें प्रश्न में आपको बताना भूल गया कि आँखियाँ हरि दर्शन की भूखी, कैसे रहे रूप रस राची ए बतिया सूनी रूखी के रचयिता कौन है। इस पंक्ति के रचयिता कौन है, ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इस पंक्ति के रचयिता सूरदास जी है। याद रखिएगा इस पंक्ति के रचयिता कौन है, तो इस पंक्ति के रचयिता सूरदास जी है। अब बात करते हैं दोस्तों सोलहवें प्रश्न की कि इसका भावार्थ या फिर अर्थ क्या होगा। तो यहाँ पर इस पंक्ति का जो भावार्थ और अर्थ होगा, हे पक्षियों, हे पशुओं, हे भौरों की पंक्तियों, तुमने कहीं मृगनयनी सीता को देखा है। हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृगने मृगनयनी। इसका अर्थ होता है हे पक्षियों, हे पशुओं, हे भौरों की पंक्तियों, तुमने कहीं मृगनयनी सीता को देखा है। इस पंक्ति का आशय होगा, इस पंक्ति का भावार्थ होगा। देखिए इस पंक्ति में क्या झलक रहा है, इसका भाव क्या है। देखिए इस पंक्ति में वियोग झलक रहा है, तो यहाँ पर क्या होगा, इसमें कौन सा रस होगा, तो इसमें वियोग श्रृंगार होगा। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे, सत्रहवां। अति निकट गोदावरी पाप सहरणी, चल तरंग तंगावती चारु संचारणी। यहाँ क्या है? यहाँ मनहरण है, घनाक्षरी है, रोला है या फिर हरिगीतिका है। तो यहाँ पर ये मनहरण है, यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर अट्ठारहवां प्रश्न है, शीस मुकुट कटिकाछनी कर मुरली उर्माल, इही बानक मो मन बसो सदा बिहारी लाल। यहाँ क्या है? यहाँ दोहा है, सवैया है, सोरठा है या फिर घनाक्षरी है। तो सबसे पहले तो यहाँ बताना है आपको कि यहाँ पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई। तो यहाँ पर क्या लिखा गया? सदा बिहारी लाल। तो यहाँ पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? यहाँ बिहारी लाल द्वारा लिखी गई, कवि बिहारी लाल द्वारा रचित यहाँ एक दोहा है। क्या है? यहाँ एक दोहा है। अब इसका अर्थ जान लेते हैं। इसका अर्थ बहुत ही अच्छा है, बहुत ही मधुर है। तो सुनिए इसका भावार्थ क्या होगा कि कवि बिहारी कहते हैं कि जिनके सर पर मोर वाला मुकुट है, जो पीली धोती धारण किए हैं और जो अपने होठों पर बांसुरी लिए हुए उसकी मधुर तान से सबके मन को मोहित कर देते हैं और सदैव मीठी वाणी बोलने वाले हैं, ऐसे परम प्रिय भगवान श्री कृष्ण सदैव मेरे मन में बसा करते हैं। ये इसका अर्थ होगा, ये इसका भावार्थ होगा और ये कवि बिहारी लाल द्वारा रचित है और यह एक दोहा है। याद रखिएगा, यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए उन्नीसवें प्रश्न पर चलते हैं। बहुरी विचार किन्ह मनमाही, सिंह वचन सम हितकर नाही। उपरोक्त पद्य में कौन सा अलंकार है? आपको बताना है ये उपरोक्त पद्य में कौन सा अलंकार होगा, संदेह, यमक, रूपक या फिर प्रतीप। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा उपरोक्त पद्य में प्रतीप अलंकार है। याद रखिएगा इसमें कौन सा अलंकार होगा, इसमें प्रतीप अलंकार होगा। प्रतीप अलंकार होता क्या है? प्रतीप, प्रतीप का अर्थ होता है उल्टा या विपरीत। यहाँ उपमा अलंकार के विपरीत होता है क्योंकि इस अलंकार में उपमान को लज्जित, पराजित या हीन दिखाकर उपमेय की श्रेष्ठता बताई जाती है। किसमें? प्रतीप अलंकार में। अब बात आती है कि जो उपरोक्त पद्य है ये किसके द्वारा रचित है, ये किसके द्वारा लिखा गया है। तो यहाँ पद्य तुलसी तुलसीदास जी द्वारा लिखा गया। याद रखिएगा यहाँ जो पद्य है ये किसके द्वारा लिखा गया है, ये तुलसीदास जी द्वारा लिखा गया है। तो इसको, इसका भी आपको जानकारी होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए बीसवां प्रश्न है, भाषा शिक्षण के अंतर्गत भाषा के अधिग्रहण हेतु सबसे प्रबल पक्ष कौन सा है? सुनना तथा पढ़ना, केवल सुनना, केवल पढ़ना या फिर केवल लिखना। तो यहाँ पर भाषा शिक्षण के अंतर्गत भाषा के अधिग्रहण हेतु जो सबसे प्रबल पक्ष है वो सुनना तथा पढ़ना है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। पहली कक्षा में मातृभाषा का शिक्षण किससे प्रारंभ करवाना चाहिए? अक्षर ज्ञान से, वाक्य रचना से, रंग बिरंगे चित्रों में या फिर वार्तालाप में। तो यहाँ पर पहली कक्षा में मातृभाषा का जो शिक्षण है दोस्तों वो अक्षर ज्ञान से प्रारंभ करवाना चाहिए। किससे करवाना चाहिए प्रारंभ? अक्षर ज्ञान से करवाना चाहिए पहली कक्षा में मातृभाषा का शिक्षण। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर बाईसवां प्रश्न है और मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है और सरल सा प्रश्न है, किस काल को स्वर्णकाल कहा जाता है? आप सभी को पता है, आपने सबने पढ़ा होगा, रीति काल को, भक्ति काल को, आदि काल को या फिर आधुनिक काल को। तो यहाँ पर भक्ति काल को, भक्ति काल को स्वर्णकाल कहा जाता है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर अगला प्रश्न है, अशोक के फूल जो कि एक निबंध संग्रह है, इसके रचनाकार यहाँ पर आपको अशोक के फूल के रचनाकार बताना है कौन है। कुबेरनाथ राय है, गुलाब राय है, रामचंद्र शुक्ल है या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है अशोक के फूल जो कि एक निबंध संग्रह है, इसके रचनाकार हजारी प्रसाद द्विवेदी है। याद रखिएगा कौन है इसके रचनाकार अशोक के फूल के, हजारी प्रसाद द्विवेदी। इनके और भी निबंध संग्रह है, उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम अशोक के फूल के सन के बारे में जान लेते हैं कि ये कब प्रकाशित हुआ था। तो ये हुआ था 1948 में। याद रखिएगा अशोक के फूल जो कि एक निबंध संग्रह है, ये 1948 में प्रकाशित हुआ था। और भी इनके निबंध संग्रह है जैसे कि कल्पलता उन्नीस सौ इक्यावन, विचार और वितर्क उन्नीस सौ चौवन और कुटज उन्नीस सौ चौंसठ। ये सभी दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट है, इनके बारे में पूछा जाता है। एक बार फिर दोहरा देता हूँ, अशोक के फूल उन्नीस सौ अड़तालीस, कल्पलता उन्नीस सौ इक्यावन, विचार और वितर्क उन्नीस सौ चौवन और कुटज उन्नीस सौ चौंसठ में प्रकाशित हुई थी। ये सभी इनकी, ये सभी इनके निबंध संग्रह है, तो याद रखिएगा इनको। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर चौबीसवां प्रश्न है, अभ्यर्थी में कौन सी संधि है। यहाँ पर आपको बताना है जो अभ्यर्थी शब्द है इसमें कौन सी संधि होगी, दीर्घ, यण, अयादि या फिर गुण। सबसे पहले हम अभ्यर्थी का संधि विच्छेद कर लेते हैं, क्या होगा। अभ्यर्थी का संधि विच्छेद होगा अभि प्लस अर्थी, अभि प्लस अर्थी से बनता है अभ्यर्थी। अब आपको बताना है कि इसमें कौन सी संधि होगी, तो इसमें होगी यण संधि। अभ्यर्थी में यण संधि होगी। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। पच्चीसवां प्रश्न है, पर्यावरण में कौन सी संधि है, दीर्घ संधि है, यण संधि है, अयादि संधि है या फिर वृद्धि संधि है। तो आप सभी को पता है पर्यावरण में यण संधि है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर छब्बीसवां प्रश्न है, आकंठ में समास बताइए। यहाँ पर आकंठ शब्द में आपको समास बताना है, कौन सा होगा आकंठ शब्द में समास, द्विगु, कर्मधारय, अव्ययीभाव समास या फिर तत्पुरुष समास। तो यहाँ पर आकंठ में अव्ययी भाव समास है, कौन सा समास रहेगा इसमें, अव्ययी भाव समास रहेगा आकंठ में। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, प्रत्यक्ष शब्द में कौन सा समास है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपको बताना है प्रत्यक्ष शब्द में कौन सा समास है, अव्ययी भाव है, तत्पुरुष है, कर्मधारय है या फिर द्वंद्व है। तो यहाँ पर प्रत्यक्ष शब्द में भी अव्ययी समास होगा। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास जैनेन्द्र द्वारा रचित है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा उपन्यास है जो जैनेन्द्र द्वारा लिखा गया है, पुनर्वास, परख, सेवा सदन या फिर एकदा नैमिषारण्य। तो यहाँ पर मैं पहले ही बता चुका हूँ कि CTET हुआ या फिर कोई सा भी टेट एग्जाम हुआ उसमें जैनेन्द्र के उपन्यास पूछे जाते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पर मैं दो वीडियो बना चुका हूँ उपन्यास के बारे में, जिसमें आपको तीस तीस मिलेंगे। टोटल आपको यहाँ पर साठ प्रश्न मिलेंगे उन दोनों वीडियो में, तो वो वीडियो आप देख लीजिएगा, उसमें हर प्रश्न को मैंने समझाया है किसके कौन कौन से उपन्यास है और कब प्रकाशित हुए थे, ये सब मैंने वहाँ पर बताया है। तो यहाँ पर भी मैं आपको बता दूंगा कि जैनेन्द्र के कौन कौन से उपन्यास है। सबसे पहले हम इसका आंसर जान लेते हैं। यहाँ पर देखिए इसका आंसर है उपन्यास जो जैनेन्द्र द्वारा रचित है वो परख है। परख उपन्यास जैनेन्द्र द्वारा रचित है और ये इनका पहला उपन्यास है, याद रखिएगा पहला उपन्यास है जैनेन्द्र का परख। कब प्रकाशित हुआ था? तो ये उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था, याद रखिएगा। और भी इनके उपन्यास है उनके बारे में जान लीजिए, उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए परख मैंने आपको बता दिया, इनका पहला उपन्यास है परख उन्नीस सौ उनतीस में, सुनीता उन्नीस सौ पैंतीस में प्रकाशित हुआ था, त्यागपत्र उन्नीस सौ सैंतीस में, कल्याणी उन्नीस सौ उनचालीस में, विवर्त उन्नीस सौ तिरतालीस में, सुखदा, व्यतीत और जयवर्धन, ये तीनों ही इनके उपन्यास है और ये तीनों ही उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाशित हुए थे। एक बार फिर सुन लीजिए, परख उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था, सुनीता उन्नीस सौ पैंतीस में, त्यागपत्र उन्नीस सौ सैंतीस में, कल्याणी उन्नीस सौ उनचालीस में, विवर्त उन्नीस सौ तिरतालीस में, सुखदा, व्यतीत और जयवर्धन, ये तीनों ही उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाशित हुए थे इनके द्वारा, किनके? जैनेन्द्र द्वारा। अब बात करते हैं पुनर्वा, सेवा सदन, एकदा नैमिषारण्य, ये तीनों जो उपन्यास है ये कब प्रकाशित हुए और किसके द्वारा प्रकाशित हुए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पुनर्वा। पुनर्वा उपन्यास के लेखक कौन है? तो यहाँ पर पुनर्वा उपन्यास के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी है और इसका प्रकाशन वर्ष कब हुआ था पुनर्वा का? तो यहाँ पर इसका प्रकाशन वर्ष हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर में, याद रखिएगा। पुनर्वा उपन्यास के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी है और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ तिहत्तर। यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी का एक उपन्यास है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट उपन्यास है, जो कि काफ़ी बार CTET हुआ, UPTET EXAM हुआ या फिर अन्य टेट एग्जाम हुआ, उसमें पूछा जाता है अनामदास का पौधा। आपने सुना होगा, मोस्ट इंपोर्टेंट उपन्यास है ये। तो यहाँ पर जो अनामदास का पौधा है ये एक उपन्यास है जो कि हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित है और यहाँ पर इसका जो प्रकाशन वर्ष हुआ था ये उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स इसका प्रकाशन वर्ष है। तो याद रखिएगा अनामदास का पौधा उन्नीस सौ छिहत्तर इसका प्रकाशन वर्ष है। अब बात करते हैं सेवा सदन की। सेवा सदन, सेवा सदन एक उपन्यास है और इसके रचयिता है प्रेमचंद, याद रखिएगा प्रेमचंद सेवा सदन द्वारा रचित एक उपन्यास है जो कि उन्नीस सौ सोलह में उर्दू भाषा में लिखा गया था। याद रखिएगा कब लिखा गया था? उन्नीस सौ सोलह में। और कौन सी भाषा में लिखा गया था? उर्दू भाषा में लिखा गया था। बाद में सन उन्नीस सौ उन्नीस में, कौन से सन में? सन उन्नीस सौ उन्नीस में उन्होंने इसका हिंदी अनुवाद स्वयं किया। याद रखिएगा उन्नीस सौ सोलह में इन्होंने जो सेवा सदन जो कि उपन्यास है जो कि प्रेमचंद द्वारा रचित है ये इन्होंने उर्दू भाषा में लिखा था उन्नीस सौ सोलह में, और बाद में उन्नीस सौ उन्नीस में इन्होंने खुद ने इसका हिंदी अनुवाद किया। कब? उन्नीस सौ उन्नीस में। अब बात करते हैं एकदा नैमिषारण्य। एकदा नैमिषारण्य भी दोस्तों एक उपन्यास है। ये किसके द्वारा रचित है? तो ये अमृतलाल नागर द्वारा लिखा गया एक उपन्यास है जो कि उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित हुआ था। कब प्रकाशित हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित हुआ था। एक बार फिर दोहरा देता हूँ, अच्छे से सुनिएगा। परख ये उपन्यास जैनेन्द्र द्वारा लिखा गया है, प्रथम उपन्यास है जैनेन्द्र का। पुनर्वा जो कि हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखा गया है उन्नीस सौ तिहत्तर में। परख उन्नीस सौ उनतीस में लिखा गया था। सेवा सदन उन्नीस सौ उन्नीस में लिखा गया। यहाँ पर दोस्तों यदि इसका सन पूछा जाए तो इसका सन सही रहेगा उन्नीस सौ उन्नीस, क्योंकि उन्नीस सौ उन्नीस में इन्होंने हिंदी में अनुवाद किया था। उन्नीस सौ सोलह में ये उर्दू भाषा में लिखा गया था, बाद में इसे उन्नीस सौ उन्नीस में इसका हिंदी अनुवाद कर दिया गया था स्वयं के द्वारा, प्रेमचंद के द्वारा। अब बात आती है एकदा नैमिषारण्य की, इसके बारे में भी बता दिया मैंने आपको। ये एक उपन्यास है जो कि अमृतलाल नागर द्वारा लिखा गया था और ये कब प्रकाशित हुआ था? ये उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित हुआ था। तो याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न था दोस्तों ये। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। उनतीसवां प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास के सर्वप्रथम लेखक का नाम है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है और सरल सा प्रश्न है। सरल सा इसलिए है, काफ़ी बार आपके सामने यह प्रश्न आया होगा और आपको इसका आंसर पता भी होगा। इसका आंसर है हिंदी साहित्य के इतिहास के सर्वप्रथम लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला और लास्ट प्रश्न है, अंजनी सूत में समास बताइए। यहाँ पर दोस्तों आपको अंजनी सूत शब्द में समास बताना है, कौन सा होगा? द्वंद्व, कर्मधारय, बहुब्रीहि या फिर तत्पुरुष समास। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है अंजनी सूत में बहुब्रीहि समास है। कौन सा समास रहेगा इसमें? बहुब्रीहि समास रहेगा अंजनी सूत में। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। और यहीं पर हमारे जो तीस प्रश्न थे वो यहीं पर समाप्त होते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमारे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। और आज के वीडियो में आपको कितने नंबर आए यहाँ भी हमारे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अभी तक हमारे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को दबाइएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। जल्द ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।